पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और राज्यपाल जगदीप धनखड़ एक दूसरे के खिलाफ मीडिया में बयान देते रहे हैं। राज्यपाल ने ममता बनर्जी पर कई बार कोरोना के संबंध में जानकारी साझा न करने का आरोप लगाया है। कई ऐसे मौके आए हैं जब राज्यपाल ने ममता बनर्जी पर अपनी अनदेखी करने का आरोप लगाया है। पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी के निशाने पर भाजपाई हमेशा से रहे हैं। कई बार भाजपा नेताओं के खिलाफ ममता ने कार्यवाहियां भी करवाई हैं। ममता बनर्जी पर मुस्लिम तुष्टिकरण के आरोप लगते रहे हैं। कोरोना काल में कुछ दिनों पूर्व हुए लूटपाट के वीडियो सामने आए थे, जिसमें पीड़ितों ने बंगाल पुलिस पर भी आरोप लगाया था।
কি করছেন এখানে? আপনারা চলে এলেন, ওখানে মানুষ করবেন। কতক্ষণে যাবে? একটা মিনিট।
इन सबके बीच कोरोना संक्रमण रोकने के लिए पश्चिम बंगाल में किए जा रहे उपायों पर भी वहां के राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने नाराजगी जताई थी। इसके अलावा बंगाल के हुगली से सांसद लॉकेट चटर्जी ने तेलीनीपाड़ा की हिंसा पर ममता सरकार पर गंभीर आरोप लगाए थे। केंद्र सरकार के साथ ममता बनर्जी का टकराव हमेशा से देखा गया है। पिछले दिनों कोरोना को लेकर मुख्यमंत्रियों के साथ चर्चा के दौरान भी ममता बनर्जी ने अपने तेवर दिखाए थे। इसके बावजूद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सभी राज्यों के काम की तारीफ करते हुए केंद्र की जिम्मेदारी वाली सभी सुविधाएं लगातार मुहैया कराते रहे। पश्चिम बंगाल के श्रमिक बड़ी संख्या में अन्य राज्यों में काम करने के लिए जाते हैं। चौथे लॉकडाउन के दौरान श्रमिकों को उनके राज्यों में भेजने के लिए ट्रेनों की उपलब्धता पर भी ममता पर सवाल उठे थे। कोरोना काल के दौरान पिछले दिनों अम्फान तूफान से बंगाल में हुए नुकसान पर भी प्रधानमंत्री ने ममता बनर्जी के बुलावे पर तूफान पीड़ितों और नुकसान का जायजा लेने के लिए बंगाल गए और एक हज़ार करोड़ रुपयों की सहायता राशि की घोषणा की। साथ ही मृतकों और घायलों के परिवार को भी दो लाख रुपए तक की सहायता की घोषणा की थी। लेकिन ममता इससे खुश नहीं थी। उन्होंने एक लाख करोड़ के नुकसान की बात कहते हुए सहायता राशि को कम बताया। शायद ममता बनर्जी को यह लगता हो कि ऐसे समय में सारी जवाबदारी केंद्र सरकार की हो, जबकि ऐसा नहीं है। अन्यथा राज्यों का अस्तित्व भी नहीं होता। राज्यों का अस्तित्व उस राज्य की जनता की जवाबदारी की वजह से ही कायम है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने भी श्रमिकों को घर पहुंचाने और खाने पीने की व्यवस्था को राज्यों की जिम्मेदारी बताया है। इस दौरान कुछ फोटो भी सामने आए हैं, जिससे लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी भी ममता बनर्जी के दायित्व निर्वहन से खुश नहीं हैं। ऐसा लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी की नाराजगी एक फोटो के माध्यम से दिखाई दे रही है। इस फोटो में ममता बनर्जी और राज्यपाल जगदीप धनखड़ दोनों सिर झुकाए प्रधानमंत्री मोदी को सुन रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे जगदीप धनखड़ की शिकायतों को लेकर प्रधानमंत्री मोदी ममता से नाराज तेवर में बात कर रहे हैं। हालांकि इस तस्वीर में क्या बातें हो रही हैं यह मीडिया में नहीं आई है। तस्वीर को देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि मामला शिकवा शिकायत का है।
जिससे प्रधानमंत्री मोदी नाराज हैं और अपनी नाराजगी शब्दों के माध्यम से व्यक्त कर रहे हैं। लेकिन तस्वीर को देखने के बाद ऑल इज वेल नहीं कहा जा सकता। Bureau report, DNX TV, Raipur.